हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका अध्याय पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन में आगे कुछ समझते हैं। आज हम चर्चा करेंगे शंकु का छिन्नक की। अब तक हमने उन वस्तुओं को देखा जो दो आधारभूत ठोसों को मिलाने से बनते हैं। आइए अब इससे कुछ भिन्न करें। हम एक ऐसा वृत्तीय शंकु लेंगे और इसका एक भाग हटा देंगे। देखिए, कुछ इस प्रकार। इसको करने के अनेक तरीके हैं, परंतु जिस विधि में हमारी रुचि है वह यह है कि हम इस शंकु के आधार के समांतर एक तल द्वारा इसे काट कर एक छोटा शंकु अलग कर देंगे। आपने इस पर अवश्य ही ध्यान दिया होगा कि पानी पीने के लिए प्रयोग में किए जाने वाले ग्लास सामान्यतः इसी आकार के होते हैं। आइए इसका हम आगे समझ लेते हैं कि शंकु के छिन्नक की ऊंचाई h है और तिर्यक ऊंचाई L है तथा सिरों की त्रिज्याएं R1 और R2 हैं। तो हम इसके आयतन, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निम्नलिखित सूत्रों का सीधा प्रयोग करते हुए ज्ञात कर सकते हैं। शंकु का छिन्नक, देखिए इसमें इसको हम R1 ले लेते हैं, इसको R2 ले लेते हैं, ये है H। शंकु के छिन्नक का आयतन होगा एक बटा तीन पाई h कोष्टक में R1 square plus R2 square plus R1 R2। शंकु के छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा पाई गुना R1 plus R2 गुना L, जहां L बराबर है वर्गमूल h square plus R1 minus R2 square. शंकु के छिन्नक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा पाई गुना R1 plus R2 गुना L plus pi R1 square plus pi R2 square, जहां L बराबर है वर्गमूल h square plus R1 minus R2 square. ठीक है बच्चों, आइए अब इसकी मदद से हम कुछ प्रश्न हल करते हैं। ये हमारा L है। एक शंकु के छिन्नक जो 45 सेंटीमीटर ऊंचा है, के सिरों की त्रिज्याएं 28 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर हैं। इसका आयतन, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हमें दिया है पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। अब हम जानते हैं छिन्नक का आयतन, इसका सूत्र क्या था बच्चों? एक बटा तीन गुना पाई गुना एच कोष्टक में R one square plus R two square plus R one गुना are to. अब हम इसमें मान रख देते हैं, एक बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना पैंतालीस कोष्टक में अट्ठाईस स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर प्लस अट्ठाईस गुना सात सेंटीमीटर क्यूब। इसको हल करके हम पाते हैं ये अड़तालीस हज़ार पाँच सौ दस सेंटीमीटर क्यूब आएगा। हमें प्राप्त है L बराबर वर्गमूल h का square plus R one minus R two का स्क्वायर। इसकी मदद से हम L निकालेंगे जो बराबर होगा वर्गमूल 45 का स्क्वायर प्लस 28 माइनस सात का स्क्वायर। इसको हल करके हमने पाया तीन वर्गमूल पंद्रह का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर और ये होगा उनचास दशमलव छः पाँच सेंटीमीटर। अतः छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा पाई गुना R one plus R two गुना एल, जो बराबर होगा बाईस बटा सात गुना अट्ठाईस प्लस सात गुना उनचास दशमलव छः पाँच। और इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा पाँच हज़ार चार सौ इकसठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए अब हम आगे हल करते हैं। छिन्नक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका सूत्र क्या था? पाई गुना R one plus R two गुना L plus pi R one square plus pi R two square. अब इसमें हम मान रख देते हैं पाँच हज़ार चार सौ इकसठ दशमलव पाँच, ये हमने अभी अभी निकाला था, ठीक है, प्लस बाईस बटा सात और कोष्टक में आ जाएगा अट्ठाईस का स्क्वायर प्लस बाईस बटा सात और कोष्टक में सात का स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको हल करके हम पाते हैं आठ हज़ार उनासी दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बहुत आसान है बच्चों, हमें सूत्र में उनका वैल्यू रख के और हम इसको हल कर लेते हैं। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं।
हनुप्पा और उसकी पत्नी गंगम्मा गन्ने के रस से गुड़ बना रहे हैं। उन्होंने गन्ने के रस को गर्म करके राब, जिसको शीरा कहते हैं, बना ली है, जिसे शंकु के छिन्नक के आकार के सांचों में डाला जाता है, जिनमें से प्रत्येक के दोनों वृत्तीय फलकों के व्यास क्रमशः 30 सेंटीमीटर और 35 सेंटीमीटर हैं तथा सांचे की ऊर्ध्वाधर ऊंचाई कितनी है? 14 सेंटीमीटर। यदि एक सेंटीमीटर क्यूब राब का द्रव्यमान लगभग 1.2 ग्राम है तो प्रत्येक सांचे में भरी जा सकने वाली राब का द्रव्यमान ज्ञात करें। और पाई हमें लेना है बाईस बटा सात। आइए बच्चों, अब इसका हल देख लेते हैं। चूँकि सांचा एक शंकु के छिन्नक के आकार का है, इसलिए इसमें भरी जा सकने वाली राब का आयतन कितना होगा? एक बटा तीन गुना पाई गुना एच कोष्टक में R one square plus R two square plus R one गुना are to. ठीक है, आइए अब इसको हल करते हैं। यहाँ आर वन बड़े आधार की त्रिज्या है और are to छोटे आधार की त्रिज्या है। एक बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना चौदह कोष्टक में पैंतीस बटा दो का स्क्वायर प्लस तीस बटा दो का स्क्वायर प्लस पैंतीस बटा दो गुना तीस बटा दो सेंटीमीटर क्यूब। इसको हम हल करेंगे और हम पाएंगे कि ग्यारह हज़ार छः सौ इकतालीस दशमलव सात सेंटीमीटर क्यूब इसका आयतन आएगा। यह दिया है कि एक सेंटीमीटर क्यूब राब का द्रव्यमान एक दशमलव दो ग्राम है। अतः प्रत्येक सांचे में भरी जा सकने वाली राब का भार द्रव्यमान कितना होगा? ग्यारह हज़ार छः सौ इकतालीस दशमलव सात को हम गुना कर देंगे एक दशमलव दो ग्राम से। ठीक है, और हमें कितना मिलेगा यहाँ पे? देखिए ये ग्राम में है तेरह हज़ार नौ सौ सत्तर दशमलव जीरो चार ग्राम यानी तेरह दशमलव नौ सात किलोग्राम, जो बराबर होगा चौदह किलोग्राम के। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। धातु से बनी एक खुली बाल्टी शंकु के एक छिन्नक के आकार की है, जो उसी धातु से बने एक खोखले बेलनाकार आधार पर आरोपित है। इस बाल्टी के दोनों वृत्ताकार सिरों के व्यास 45 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर हैं तथा बाल्टी की कुल ऊर्ध्वाधर ऊंचाई 40 सेंटीमीटर और बेलनाकार आधार की ऊंचाई 6 सेंटीमीटर है।
इस बाल्टी को बनाने में प्रयुक्त धातु की चादर का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जबकि हम बाल्टी की मुठिया या हत्ते को इसमें सम्मिलित नहीं कर रहे हैं। साथ ही उस पानी का आयतन ज्ञात कीजिए जो इस बाल्टी में धारण कर सकता है। पाई का मान हमें बाईस बटा सात लेना है। अब हम बाल्टी की कुल ऊंचाई कितनी दी हुई है? 40 सेंटीमीटर, जिसमें आधार की ऊंचाई भी सम्मिलित है। इसलिए शंकु के छिन्नक की ऊंचाई कितनी हुई? 40 में से 6 को हम घटा देंगे, जो बराबर होगा 34 सेंटीमीटर। अतः शंकु के छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई कितनी होगी? हम सूत्र लगा लेते हैं। L बराबर वर्गमूल h का square plus R one minus R two का स्क्वायर। आइए इसको हल करते हैं, जहां आर वन बराबर है बाईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर और are to बराबर है बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर और h बराबर है चौंतीस सेंटीमीटर। अतः L बराबर हुआ वर्गमूल चौंतीस का स्क्वायर प्लस बाईस दशमलव पाँच माइनस बारह दशमलव पाँच का स्क्वायर, जो बराबर हुआ वर्गमूल चौंतीस का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर। इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा पैंतीस दशमलव चार चार सेंटीमीटर। इसमें प्रयुक्त धातु की चादर का क्षेत्रफल बराबर होगा शंकु के छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस वृत्तीय आधार का क्षेत्रफल प्लस बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। आइए इनको हम जोड़ देते हैं। पाई गुना पैंतीस दशमलव चार चार कोष्टक में बाईस दशमलव पाँच प्लस बारह दशमलव पाँच प्लस पाई गुना बारह दशमलव पाँच का वर्ग प्लस दो पाई गुना बारह दशमलव पाँच गुना छः सेंटीमीटर स्क्वायर, जो बराबर होगा बाईस बटा सात गुना एक हज़ार दो सौ चालीस दशमलव चार प्लस एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच प्लस डेढ़ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आएगा चार हज़ार आठ सौ साठ दशमलव नौ सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर। अब बाल्टी में आ सकने वाले पानी का आयतन, जिसे बाल्टी की धारिता भी कहते हैं, कितनी होगी बच्चों? पाई गुना एच बटा तीन गुना R one square plus R two square plus R one गुना are to.
आइए देखते हैं। बाईस बटा सात गुना चौंतीस बटा तीन गुना कोष्टक में बाईस दशमलव पाँच का स्क्वायर प्लस बारह दशमलव पाँच का स्क्वायर प्लस बाईस दशमलव पाँच गुना बारह दशमलव पाँच। इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा बाईस बटा सात गुना चौंतीस बटा तीन गुना नौ सौ तिरालीस दशमलव सात पाँच। इसको हम आगे हल करेंगे तो हमें मिलेगा तैंतीस हज़ार छः सौ पंद्रह दशमलव चार आठ सेंटीमीटर क्यूब, जो बराबर होगा तैंतीस दशमलव छः दो लीटर के लगभग। आइए अब आगे प्रश्न हल करते हैं। आपकी प्रश्नावली तेरह दशमलव चार का पहला प्रश्न। हमें कहा गया है जब तक अन्यथा ना कहा जाए पाई को हम बाईस बटा सात ही लेंगे। पहला प्रश्न है, पानी पीने वाला एक ग्लास 14 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक शंकु के छिन्नक के आकार का है। दोनों वृत्ताकार सिरों के व्यास 4 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर हैं। इस ग्लास की धारिता ज्ञात कीजिए। गिलास के ऊपरी भाग की त्रिज्या कितनी हुई? R1 यानी 4 को 2 से हम भाग देंगे 2 सेंटीमीटर। ग्लास के निचले भाग की त्रिज्या R2 कितनी होगी? दो बटा दो यानी एक सेंटीमीटर। और ऊंचाई हमें दी हुई है 14 सेंटीमीटर। तो आइए बस हम सूत्र लगाते हैं। गिलास की धारिता बराबर होगी छिन्नक का आयतन निकालने में, तो पाई गुना एच बटा तीन गुना R one square plus R two square plus R one R two बराबर होगा एक बटा तीन पाई एच गुना दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस दो गुना एक, जो बराबर है एक बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना चौदह जो एच था गुना सात, ये सात होगा। देखिए चार प्लस एक प्लस दो, ये सात और सात कट जाएगा और इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा तीन सौ आठ बटा तीन यानी एक सौ दो दो बटा तीन सेंटीमीटर क्यूब, जिसको हम एक सौ दो दशमलव छः छः सेंटीमीटर क्यूब भी लिख सकते हैं। अतः ग्लास की धारिता हुई एक सौ दो दशमलव छः छः सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करें। एक शंकु के छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई चार सेंटीमीटर है तथा इसके वृत्तीय सिरों के परिमाप यानी परिधियां 18 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर हैं। इस छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
छिन्नक के ऊपरी भाग का परिमाप कितना दिया हुआ है? 18 सेंटीमीटर। इसका मतलब दो गुना पाई गुना आर वन बराबर है 18 या आर वन बराबर हुआ नौ बटा पाई। छिन्नक के निचले भाग का परिमाप दिया है 6 सेंटीमीटर। इसका मतलब दो गुना पाई गुना are to बराबर है छः, यानी कि are to बराबर हुआ तीन बटा पाई। छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई हमें दी हुई है चार सेंटीमीटर। छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हम सूत्र द्वारा निकालेंगे, पाई गुना R one plus R two गुना एल। यहाँ पे हमने मान रख दिया जो बराबर है पाई गुना नौ बटा पाई प्लस तीन बटा पाई गुना चार। अब देखिए पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और नौ और तीन कितना हुआ बच्चों? बारह। बारह को चार से गुना कर देंगे तो ये अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। अतः छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना आया? अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करें। एक तुर्की टोपी शंकु के एक छिन्नक के आकार की है। यदि इसके खुले सिरे की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, ऊपरी सिरे की त्रिज्या 4 सेंटीमीटर है और टोपी की तिर्यक ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है, तो इसके बनाने में प्रयुक्त पदार्थ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए कुछ इस तरीके से होगी ये टोपी। इसमें हमें दे रखा है ये खुला हिस्सा है 10 सेंटीमीटर और ये है 4 सेंटीमीटर। ठीक है, तो टोपी के निचले भाग की त्रिज्या आर वन कितनी है बच्चों? 10 सेंटीमीटर। टोपी के ऊपरी भाग की त्रिज्या are to कितनी है? 4 सेंटीमीटर। टोपी की तिर्यक ऊंचाई, इसको तिर्यक ऊंचाई कहते हैं, ये कितनी है? 15 सेंटीमीटर। आइए इसको हम हल करते हैं। इसके बनाने में प्रयुक्त पदार्थ का क्षेत्रफल बराबर होगा छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस ऊपरी भाग का क्षेत्रफल, क्योंकि ऊपर से वो टोपी बंद है। तो इसका हम सूत्र लगाएंगे पाई गुना R one plus R two गुना L plus pi R two square.
पाई कोष्टक में 10 प्लस चार, ये हमें दी हुई हैं त्रिज्याएं, गुना 15 प्लस पाई गुना चार का स्क्वायर। इसको हम हल कर लेते हैं। ये हो जाएगा 14 को 15 से गुना करेंगे तो 210 पाई प्लस 16 पाई, इस प्रकार 226 पाई होगा। और इसको हम हल करेंगे 226 गुना बाईस बटा सात, तो हमें मिलेगा चार हज़ार नौ सौ बहत्तर बटा सात। इसको हमने हल करके निकाला सात सौ दस दशमलव दो आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। अतः टोपी के बनाने में प्रयुक्त पदार्थ का क्षेत्रफल सात सौ दस दशमलव दो आठ सेंटीमीटर स्क्वायर है। ठीक है बच्चों, आसान था ना? आइए अगला प्रश्न करें। धातु की चादर से बना और ऊपर से खुला एक बर्तन शंकु के एक छिन्नक के आकार का है, जिसकी ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है और निचले और उपले सिरों की त्रिज्याएं क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर हैं। 20 रुपये प्रति लीटर की दर से इस बर्तन को पूरा भर सकने वाले दूध का मूल्य ज्ञात कीजिए। साथ ही इस बर्तन को बनाने के लिए प्रयुक्त धातु की चादर का मूल्य 8 रुपये प्रति 100 सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से ज्ञात कीजिए। हमें दिया है पाई बराबर तीन दशमलव एक चार लेना है। को हल समझ लेते हैं। बर्तन के ऊपरी भाग की त्रिज्या आर वन कितनी दी हुई है? 20 सेंटीमीटर। बर्तन के निचले भाग की त्रिज्या are to कितनी हुई है? 8 सेंटीमीटर। बर्तन की ऊंचाई एच कितनी है? 16 सेंटीमीटर। तो बर्तन की तिर्यक ऊंचाई हम निकालेंगे सूत्र द्वारा, वर्गमूल एच का square plus R one minus R two का स्क्वायर। इसमें हम मान रख देते हैं 20 माइनस आठ का स्क्वायर प्लस 16 का स्क्वायर, इसका हम वर्गमूल निकालेंगे जो आएगा वर्गमूल 144 प्लस 256, जो बराबर होगा वर्गमूल 400 के, और इस प्रकार ये हुआ 20 सेंटीमीटर के बराबर। ठीक है बच्चों, आइए अब हम आगे हल करते हैं। बर्तन की धारिता बराबर है छिन्नक का आयतन, जो हम सूत्र जानते हैं, बराबर है एक बटा तीन गुना पाई गुना एच और कोष्टक में R one square plus R two square plus R one गुना are to. इसमें हम मान रख देते हैं एक बटा तीन गुना तीन दशमलव एक चार गुना सोलह गुना कोष्टक में बीस का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस बीस गुना आठ।
आगे देखिए, एक बटा तीन गुना तीन दशमलव एक चार गुना सोलह गुना बीस का स्क्वायर हुआ चार सौ प्लस आठ का स्क्वायर हुआ चौंसठ प्लस बीस गुना आठ हुआ एक सौ साठ। इस प्रकार एक बटा तीन गुना तीन दशमलव एक चार गुना सोलह गुना छः सौ चौबीस हमें मिला, जिसको हम हल करके हमें मिला एक लाख चार हज़ार चार सौ उनचास दशमलव नौ दो सेंटीमीटर क्यूब, जो लगभग दस दशमलव चार पाँच लीटर के बराबर है। एक लीटर दूध का मूल्य हमें दिया हुआ है बीस रुपये, तो दस दशमलव चार पाँच लीटर दूध का मूल्य कितना होगा? दस दशमलव चार पाँच गुना बीस रुपये, जो है दो सौ नौ रुपये के बराबर। बर्तन को बनाने के लिए प्रयुक्त धातु की चादर का क्षेत्रफल, इसमें हम सूत्र लगाएंगे पाई गुना R one plus R two Guna L plus pi R two square, जो बराबर होगा पाई गुना बीस प्लस आठ गुना बीस प्लस पाई गुना आठ का स्क्वायर। इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा 560 पाई प्लस चौंसठ पाई और जोड़ देंगे तो 624 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर आएगा। 100 सेंटीमीटर स्क्वायर चादर का मूल्य होता है, दिया हुआ है आठ रुपये, तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर का मूल्य कितना होगा बच्चों? आठ बटा सौ। छः सौ चौबीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर चादर का मूल्य अगर हमने निकालना है तो हम उसको गुना कर देंगे, कितना आएगा? आठ बटा सौ गुना छः सौ चौबीस पाई। इसको हम हल करेंगे तो हमें कितना आएगा? आठ बटा सौ गुना छः सौ चौबीस गुना तीन दशमलव एक चार, जो बराबर होगा एक सौ छप्पन दशमलव सात पाँच रुपये के बराबर। अतः बर्तन को पूरा भर सकने वाले दूध का मूल्य कितना हमने निकाला था? दो सौ नौ रुपये। तथा इस बर्तन को बनाने के लिए प्रयुक्त धातु की चादर का मूल्य कितना है? एक सौ छप्पन दशमलव सात पाँच रुपये है। ठीक है बच्चों, आइए अब गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लीजिए। पहला प्रश्न, कोई बाल्टी शंकु के एक छिन्नक के रूप की है जिसकी ऊंचाई 30 सेंटीमीटर है तथा निचले और ऊपरी सिरों की त्रिज्याएं क्रमशः 10 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर हैं। इस बाल्टी की धारिता तथा पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। साथ ही इस बाल्टी को पूरा भर सकने वाले दूध की 25 रुपए प्रति लीटर की दर से लागत भी ज्ञात कीजिए। यहाँ पर पाई तीन दशमलव एक चार का प्रयोग कीजिए। दूसरा प्रश्न, एक 16 सेंटीमीटर ऊंचाई वाला दूध का बर्तन एक धातु की चादर से शंकु के एक छिन्नक के आकार का बना हुआ है। इसके निचले और ऊपरी सिरों की त्रिज्याएं क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर हैं। इस बर्तन में जितना दूध आ सकता है उसकी 22 रुपये प्रति लीटर की दर से लागत ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों अब सारांश देख लेते हैं आज हमने क्या-क्या पढ़ा। जब किसी शंकु को उसके आधार के समांतर किसी तल द्वारा काटकर एक छोटा शंकु हटा देते हैं तो जो ठोस बचता है वह शंकु का एक छिन्नक कहलाता है। हमने ये भी देखा शंकु के छिन्नक से संबद्ध सूत्र निम्नलिखित हैं। पहला, शंकु के छिन्नक का आयतन जो बराबर होता है एक बटा तीन गुना पाई गुना एच कोष्टक में R one square plus R two square plus R one गुना are to. दूसरा, शंकु के छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है पाई गुना R one plus R two गुना एल, जहां एल बराबर है वर्गमूल एच का square plus R one minus R two कोष्टक में उसका स्क्वायर। शंकु के छिन्नक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है पाई गुना R one plus R two गुना एल प्लस पाई कोष्टक में आर वन का स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर। उपरोक्त सूत्रों में h बराबर होता है छिन्नक की यानी ऊर्ध्वाधर ऊंचाई और L बराबर होती है छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई तथा R1 और R2 छिन्नक के दोनों वृत्तीय सिरों की त्रिज्याएं हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आज का पाठ आपको समझ में आया होगा। आप अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।